नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर। सोनेगांव में बिजली काटने आए एक महावितरण के कर्मचारी पर रॉड से हमला, कर्मचारी जख्मी, दो आरोपी गिरफ्तार। चौदह साल बाद एक मामले में रंजीत सफेलकर पर हत्या का मामला दर्ज, सफेलकर फिलहाल है जेल में। और सदर में आपसी विवाद में किन्नरों के बीच बीच सड़क पर मारपीट, पंद्रह किन्नरों को किया गया गिरफ्तार। और अब खबरें विस्तार से। Nagpur में बिजली काटने आए महावितरण कर्मचारी को हमला कर जख्मी कर दिया गया। यह वारदात रविवार की दोपहर अमर आशा भेंडे लेआउट पे हुई। सोनेगांव पुलिस ने केस दर्ज कर अनिरुद्ध वाट और उसके भाई ईशान वाट को गिरफ्तार किया है।
इंजीनियर से आके बात करेंगे, इंजीनियर से आके बात करेंगे। जा बुला, जा जा बुला, बुला। सेवक लिखा इंचार्ज है तू तू क्या बोला? क्या बोला मुझको? इंचार्ज है, वीर सेवक लिखा है उसने। आईडी कार्ड में क्या लिखा है? आईडी कार्ड में क्या लिखा है तेरे? वीर सेवक।
महावितरण ने बकाया वसूली के लिए अभियान चलाया है। इसके तहत बिजली काटी जा रही है। कांग्रेस नगर डिवीजन के कर्मचारी सुखदेव केराम, आशीष अतकरी, विकास राउत तथा अनिल फुलझेले इस मुहिम के तहत दोपहर साढ़े बारह बजे कृष्णा अरुण वाट के घर पहुंचे। वाट पर करीब पाँच हजार रुपये का बकाया है। कार्रवाई के दौरान कृष्णा वाट तथा उनके बेटे अनिरुद्ध और ईशान आ गए। तीनों बिजली काटने का आदेश दिखाने की मांग करते हुए विरोध करने लगे। तभी वाट बंधुओं ने रॉड से हमला कर सुखदेव केराम को लहूलुहान कर दिया। साथियों ने केराम को तत्काल निजी अस्पताल पहुंचाया। वहां उनका उपचार चल रहा है। इस घटना का पता चलते ही महावितरण के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के तथा कार्यकारी हेमराज ढोके पहुंच गए। घटना की शिकायत सोनेगांव थाने में दर्ज कराई गई। वार्ड परिवार के सदस्यों ने भी महावितरण कर्मियों की शिकायत करने का प्रयास किया। महाराष्ट्र इलेक्ट्रिसिटी वर्कर्स फेडरेशन के श्रीरंग मुत्तेपवार, सुजीत पाठक वहीले ने इस घटना के प्रति निषेध दर्ज किया है। उन्होंने कामगारों को सुरक्षा देने की मांग की है। उनका कहना है कि सरकारी की गलत नीति और घोषणा से तिहत्तर हजार करोड़ का बकाया है। इसका परिणाम कामगार भुगत रहे हैं। बीते कुछ दिनों में इस मुहिम के दौरान कई स्थानों पर मारपीट की घटनाएं हुई है। बिजली ग्राहक भी संतप्त है।
पत्नी से अनैतिक संबंध के संदेह में कुख्यात रंजीत सफेलकर द्वारा की गई मित्र विशाल पैसाडेली की हत्या को हादसा बताए जाने के प्रकरण में हत्या और आपराधिक षड्यंत्र की धाराएं जोड़ी गई है। सावनेर की अदालत ने इस प्रकरण की पुनः जांच आरंभ करने की अनुमति दी है। इस प्रकरण में रंजीत और कालू हाटे सहित छह आरोपी लिप्त है। विशाल की हत्या के चौदह साल बाद यह कार्रवाई शुरू की गई है। कामठी निवासी 32 वर्षीय विशाल पैसा डेली की रंजीत और कालू से मित्रता थी। रंजीत को विशाल के अपने पत्नी से अनैतिक संबंध होने का संदेह था। इसमें उसने 23 मार्च 2007 को कालू के माध्यम से विशाल को अपने घर बुलाया। वहां पिटाई कर शराब पिलाने के बाद कामटी छावनी की वारेगांव पुलिया पर स्कूटर के पास सुलाकर स्कॉर्पियो से कुचल दिया था। शव को 10 फुट गहराई में फेंक दिया था। इस प्रकरण में खापरखेड़ा में दुर्घटना का मामला दर्ज कर उसमें विशाल की मौत होना बताया गया। फर्जी व्यक्ति को आरोपी वाहन चालक के तौर पर पेश कर सच्चाई को छुपा दिया। मनीष श्रीवास हत्याकांड में crime ब्रांच को सच्चाई पता चली। crime के यूनिट चार के एपीआई ओम सोनटक्के के दल ने इसकी जांच कर चौदह साल बाद सच्चाई को सामने लाया। इसमें सफेलकर टोली द्वारा योजनाबद्ध तरीके से साजिश को अंजाम दिए जाने का खुलासा हुआ। ये जांच रिपोर्ट ग्रामीण अधीक्षक राकेश ओला को भेजी गई। खापरखेड़ा के पीआई भटकर ने सावनेर कोर्ट में इस रिपोर्ट को पेश किया, जिसके आधार पर अदालत ने प्रकरण की पुनः जांच आरंभ करने की अनुमति दे दी। इसके आधार पर अब सफेलकर टोली के खिलाफ हत्या, आपराधिक षड्यंत्र आदि धाराओं के तहत आरोप पत्र पेश कर मामला चलाया जाएगा। फिलहाल सफेलकर टोली जेल में है। Nagpur में शगुन मांगने आए किन्नरों के चार गुट में जमकर मारपीट हो गई। रविवार की सुबह बैरामजी टाउन के गोंडवाना चौक के पास हुई वारदात से तनाव निर्माण हो गया। सदर पुलिस ने चारों गुट के खिलाफ मामला दर्ज कर पंद्रह किन्नरों को गिरफ्तार किया है। गोंडवाना चौक निवासी एक संभ्रांत व्यापारी परिवार में संतान का जन्म होने पर पारिवारिक समारोह आयोजित किया गया था। सुबह 11 बजे किन्नरों का एक समूह शगुन मांगने के लिए वहां आया। जो ही यह गुट जाने लगा, तभी अन्य तीन गुट भी आ गए। वे भी पैसे मांगने लगे। आयोजकों द्वारा पहले गुट को शगुन की राशि दिए जाने के बताने के बाद चारों गुट उलझ गए। सीमा विवाद को लेकर देखते ही देखते उनमें मारपीट होने लगी। चारों गुट ने अपने साथियों को बुला लिया, जिसके बाद लात घूसों की बरसात शुरू हो गई। सड़क पर ही यह वाकया होने से जाम लग गया। पिछले कुछ समय से किन्नरों को लेकर पुलिस का सिरदर्द बढ़ा हुआ है। ट्रैफिक सिग्नल पर किन्नरों को वाहन चालकों से पैसे मांगते हुए देखा जाता है। कई मौकों पर तो किन्नर अभद्रता पर भी उतर जाते हैं। बीते सप्ताह पुलिस आयुक्त ने थानेदारों को चौराहों पर सक्रिय किन्नरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे, जिसके बाद हालात कुछ हद तक बदले हैं। परंपरागत किन्नर किसी भी सूरत में मारपीट अथवा विवाद नहीं करते हैं। जानकारों के अनुसार कई अवांछित तत्व किन्नर की आड़ में उगाही करते हैं, इससे ही माहौल खराब हुआ है।
सुनने में भले ही अजीब लगे, लेकिन यह सच है कि एक सांप को साबुन से नहलाकर उसे साफ किया गया। साफ सफाई के बाद सांप को उसके घर यानी जंगल में छोड़ा गया। यह वाकया Nagpur के पास महलगांव में देखने को मिली। Nagpur से 30 किलोमीटर दूर महालगांव में राहुल केजरीवाल की शीतल जर्मन कंपनी है। कंपनी में बने ऑयल मोटर्स के टाके में एक सांप दिखाई दिया। सांप देखने के बाद सभी घबरा गए। बाद में सांप को पकड़ने के लिए सर्पमित्र शुभम पराले को बुलाया गया। शुभम जब कंपनी में पहुंचा तो देखा कि सांप टाके में ही तैर रहा था। सांप करीब चार फुट का दिखाई दे रहा था। ऑयल की वजह से सांप का मूल रंग भी बदल गया था, इसलिए यह पता करना मुश्किल हो गया था कि सांप किस प्रजाति का है। सांप को टाके से निकालकर शुभम ने देखा तो पता चला कि यह तस्कर प्रजाति का सांप है और यह जहरीला नहीं होता। सांप को निकालने के बाद ऑयल साफ करने के लिए उसे साबुन से धोया गया। सांप को नहलाने और साफ करने में करीब दो घंटे का समय लग गया। बाद में उसे वन विभाग को ट्रांजिट ट्रीटमेंट सेंटर में सौंपा गया। इस पूरी प्रक्रिया में सांप बुरी तरह थक गया था। खापरखेड़ा पुलिस थाना अंतर्गत अन्नामोड़ चनकापुर क्षेत्र में ट्रक ने साइकिल चालक को कुचल दिया। इस हादसे से संपूर्ण परिसर में तनाव की स्थिति बन गई थी और लोगों ने अन्ना मोड़ पर हुए भारी अतिक्रमण को हटाने की मांग की। अतिक्रमण और सड़क पर पड़े गड्ढों की वजह से ही दुर्घटना होने की जानकारी मिली है। प्राप्त जानकारी अनुसार बिहारी थगई राजभर मिलन चौक चनकापुर निवासी मृतक का नाम बताया गया है। ट्रक चालक का नाम सैयद फखरुद्दीन ज़ादा छिंदवाड़ा निवासी है। घटना के समय ट्रक कोयला भरकर अन्नामोड़ पेट्रोल पंप पर डीजल भरने जा रहा था। उसी दौरान विपरीत दिशा से मृतक सिल्लेवाड़ा से मिलन चौक अपने घर की ओर सामान लेकर जा रहा था। अचानक मृतक की चप्पल साइकिल में फंसने से साइकिल का संतुलन बिगड़कर मृतक ट्रक के पहिए में आ गया और ट्रक का चक्का मृतक के शरीर से गुजर गया, जिससे वह दोनों चक्कों के बीच में फंस गया और उसकी जगह पर ही मौत हो गई। इस घटना के बाद लोगों की भीड़ लग गई। जानकारी मिलते ही खापरखेड़ा पुलिस पहुंची। लोगों की भीड़ को हटाकर ट्रक में फंसे शव को निकालकर पोस्टमार्टम के लिए Nagpur मेयो अस्पताल भेजा गया। बताया जा रहा है कि अन्नामोड़ चौक में चनकापुर जाने वाले मार्ग पर गड्ढे और भारी वाहनों की पार्किंग ही मृतक की मौत का कारण बनी। तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है।
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए।
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। हिंगना वन परिक्षेत्र स्थित मौजा धाबा में एक खेत में पानी जमा करने के लिए बनाए गए टाके में एक तेंदुआ मृत अवस्था में मिला। जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची वन विभाग की टीम में मृत तेंदुए का पोस्टमार्टम कर उसका अंतिम संस्कार किया गया। हिंगना वन परिक्षेत्र के अंतर्गत मौजा दाभा में विजय काकड़े के खेत में पानी जमा करने के लिए बनाए गए टाके में कोई प्राणी मृत अवस्था में दिखाई दिया। कुत्तों के भौंकने की वजह से किसान को संदेह हुआ। वन विभाग को सूचना दी गई। वन परिक्षेत्र अधिकारी आशीष निनावे, वन्यजीव सलाहकार मंडल सदस्य कुंदन हाथे सहित अन्य अधिकारी और कर्मचारी घटनास्थल पर पहुंचे। मृत तेंदुए की उम्र करीब पाँच से छह वर्ष बताई गई। पानी के टाके के गिरने के बाद मिट्टी के दलदल में फंसने की वजह से वह बाहर नहीं निकल पाया होगा। इस वजह से मौत होने का अनुमान वन विभाग द्वारा लगाया गया है। बाद में मृत तेंदुए को बाहर निकाला गया। उसका पोस्टमार्टम कर अंतिम संस्कार किया गया। जिला परिषद की 16 ओबीसी सीटों में 5 अक्टूबर को चुनाव होने वाला है। उसके पहले ही विविध विभागों में विकास कार्य व खरीदी, प्रशिक्षण आदि में भारी घोटाले के आरोप विपक्ष द्वारा सत्ताधारियों पर लगाए जा रहे हैं। विपक्ष घोटालों को अपना चुनावी मुद्दा बना रहे हैं, तो सत्ताधारी भी उनके आरोपों को खारिज करने के लिए लगातार नियमों का हवाला देते हुए अपनी सफाई देने में लगी हुई है। चुनावी मौसम में घोटालों की गूंज जिला परिषद परिसर में सुनाई दे रही है। तीन दिन पहले ही महिला व बाल कल्याण समिति के सदस्य राधा अग्रवाल ने विभाग की ओर से सातवीं से बारहवीं कक्षा की छात्राओं को कंप्यूटर प्रशिक्षण में पंद्रह लाख रुपयों का घोटाला होने के आरोप लगाया था। अग्रवाल का सवाल था कि जब कोरोना काल में स्कूल ही बंद थे तो उन्हें कंप्यूटर प्रशिक्षण कैसे व कहाँ दिया गया। उनके आरोपों का खंडन करने के लिए महिला व बाल कल्याण सभापति उज्ज्वला बोडारे ने प्रेस परिषद लेकर आरोपों का खंडन किया और झूठा आरोप लगाने वालों को अदालत में खींचने की चेतावनी दी। उनका कहना था कि जब विषय समिति में ये सारे विषय आते हैं और मंजूर किए जाते हैं तब विपक्षी सदस्य सोते रहते हैं क्या। इधर अग्रवाल का कहना है कि कई ऐसे विषय हैं जिसे विषय समिति की बैठक में रखा ही नहीं जाता और बाद में पता चलता है कि वह मंजूर कर लिया गया और खर्च को मंजूरी दी गई है। इसके पहले भी महिला व बाल कल्याण विभाग में आंगनवाड़ी बच्चों और गर्भवती महिलाओं को च्यवनप्राश वितरित करने के मामले को लेकर भी विवाद हो चुका है। इसी विभाग द्वारा 19 लाख रुपयों का कायाकल्प दवा खरीदी का मामला भी विपक्ष द्वारा उठाया जा रहा है। केवल इसी विभाग का नहीं बल्कि शिक्षा विभाग द्वारा खरीदे गए पॉलीमर सेल्फ की खरीदी पर भी भारी भ्रष्टाचार का आरोप विपक्ष ही नहीं बल्कि सत्ता पक्ष के दो सदस्यों ने भी लगाया था, जिसके बाद शिक्षा समिति सभापति ने आरोपों को निराधार बताते हुए सारी खरीदी नियमानुसार होना बताया था।
पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार ने कहा कि राज्य सरकार कौशल विकास निर्माण सहित विविध विभाग व Nagpur शहर के विविध उद्योग समूहों के बीच व्यापक समन्वय से ही स्किल्ड मैनपावर तैयार हो सकता है और युवाओं को रोजगार के पर्याप्त अवसर भी मिल सकते हैं। इसके लिए प्रशासन उद्योग समूहों को मिलकर काम करने की जरूरत है।
वे पशु संवर्धन, दुग्ध व्यवसाय विकास, क्रीड़ा व युवक कल्याण, युवक कार्यक्रम व क्रीड़ा मंत्रालय और युवा फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित बैठक में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि अनेक कंपनियों को मिहान में स्किल्ड मैन पावर की जरूरत है। जिले के युवकों को रोजगार के अवसर उपलब्ध होने के बाद भी स्किल्ड नहीं होने के चलते नौकरी नहीं मिल पाती है। स्किल्ड मैन पावर निर्माण करने वाले शैक्षणिक संस्थाओं, कॉलेज, आईटीआई, निजी आईटीआई और रोजगार निर्माण कंपनियों के बीच संवाद का सेतु बनाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि सभी आपसी समन्वय व तालमेल के साथ कंपनियों की मांग के अनुरूप स्किल्ड मैन पावर तैयार करें। इस दौरान युवा फाउंडेशन के कुणाल पडोले ने कहा कि युवकों को प्रशिक्षण के साथ ही उनमें आत्मविश्वास निर्माण करें। संवाद कौशल, आधारभूत कंप्यूटर प्रशिक्षण, साक्षात्कार की तैयारी आदि के समुपदेशन करने पर जोर दिया जाएगा। उद्योग समूहों की मांग के अनुरूप स्किल्ड मैन पावर तैयार के दौरान उनमें आवश्यक संवाद कौशल व सॉफ्ट स्किल विकसित करना जरूरी है। कंपनियों के प्रतिनिधियों ने भी अपने बातें रखी। ब्रेनहेड, चैनवीम, solar industries, MICL, TASCL, Lupin, Gem laboratory, Topworth, Urja and Metab, Orient city water, Capgemini logistics, Ochis technology, Tata project, Alacrity solutions, Jenking India आदि के प्रतिनिधि बैठक में उपस्थित थे।
मध्य Nagpur के ऐतिहासिक इतवारी सराफा बाजार इन दिनों विकास कार्य की लेट लतीफी का परिणाम भुगत रहा है। त्योहारी सीजन शुरू हो गया है। कोरोना काल की भयंकर मंदी के बाद अब फिर से बाजारों में रौनक लौटी है, लेकिन सराफा बाजार में अधूरा सीमेंट रोड जहां महीनों से हादसे का कारण बना हुआ है, वहीं इस रोड के व्यापारियों का व्यवसाय भी चौपट हो रहा है।
इतवारी के सराफा बाजार परिसर में ठेकेदार एक साइड का रोड बनाकर गायब हो गया है और रोड व दुकानों के बीच आई ब्लॉक्स वाली जगह का एक डेढ़ फीट गहरा गड्ढा छोड़ गया है। लोग दुकानों में जाने के लिए परेशान हो रहे हैं तो वे दूसरे परिसर के बाजारों में जा रहे हैं। इससे व्यापारियों का त्योहारी व्यवसाय चौपट हो रहा है। अधूरे कार्य के चलते राहगीर व वाहन चालक रोड दुर्घटना का शिकार भी हो रहे हैं। इस रोड को तेज गति से पूरा करने की मांग व्यापारियों ने मनपा प्रशासन से की। यहाँ ठेकेदार कब आता है और कब काम कर लापता हो जाता है पता ही नहीं चलता। उल्लेखनीय है कि सराफा बाजार से आने जाने वाले वाहन चालकों के लिए एकमात्र यही रोड है। अगर मस्का सात, किराना ओली, रेशम ओली, अनाज बाजार जैसे व्यस्ततम बाजार परिसरों से खरीदारी कर कोई लौट रहा है तो उसे सराफा बाजार के मार्ग से होते हुए तांगा स्टैंड से आगे जाना होता है। मध्य Nagpur और दक्षिण Nagpur को भी यही मार्ग जोड़ता है। किराना ओली, अनाज बाजार में रोजाना सैकड़ों ग्राहक आते हैं जिन्हें इसी मार्ग से आना जाना होता है। विगत अनेक महीनों से इस मार्ग के सीमेंटीकरण के कारण यहाँ अव्यवस्था फैली हुई है, जिससे दुकानदार व ग्राहक त्रस्त हो चुके हैं।
पिछले कुछ दिनों से जारी लगातार बारिश से जिले के किसानों की फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है। एक और जहां बारिश का पानी किसानों के खेतों में जमा है, वहीं इस पानी की वजह से किसानों के खेतों तक जाने वाली पगडंडी के भी हाल बेहाल होने से किसान अपनी फसलों को बचाने के लिए अपने खेतों तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। स्थानीय प्रशासन के पास इन पगडंडियों की मरम्मत करने के लिए फंड नहीं होने से इसकी मरम्मत भी नहीं हो पाने से किसान परेशान हैं। इन्हीं उबड़ खाबड़ मार्ग से होते हुए किसान खेत तक जा रहे हैं। ऐसे में बैलगाड़ी भी इस पगडंडी से नहीं गुजर पाने से किसानों को काफी दिक्कतें आ रही है।
देश के किसानों के विकास में सड़क का महत्व काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। ग्रामीण इलाकों में किसानों को खेतों में जाने के लिए पगडंडी ही एकमात्र विकल्प होता है, लेकिन बारिश के कारण जिले के अनेकों तहसीलों में इन दिनों पगडंडी के खस्ताहाल होने से किसानों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस समस्या के कारण किसानों के खेत माल सही बाजार उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं और माल को सही भाव भी नहीं मिल पा रहा है। इन पगडंडियों के कारण किसानों को हर वर्ष विविध संकटों का सामना करना पड़ रहा है। इसी वजह से उनके विकास में रुकावटें आ रही है। वहीं यदि खेतों से बाजार तक जाने के लिए सही मार्ग किसानों को मिला तो निश्चित ही उनका विकास संभव है। जिले के भिवापुर, मौदा, मोवाड़, नरखेड़, चिकना, कुही, कामठी आदि में पगडंडियों के हाल बेहाल है। गत दिनों से जारी झमाझम बारिश होने से पगडंडियों पर कीचड़ ही कीचड़ जमा होने से किसानों की बैलगाड़ियों को खेतों तक जाने में बड़ी कठिनाइयां आ रही है। इस मार्ग से पैदल चलना तो और भी मुश्किल भरा काम है। ऐसे में खेती कार्य कैसे करें, ऐसा प्रश्न किसानों के समक्ष निर्माण हो गया है। जिले के कुछ तहसीलों में नदी किनारे के रेती घाट अवैध रूप से शुरू है, जिससे रेती घाट से निकलने वाले वाहन मुख्य मार्ग से न जाते हुए गांव की पगडंडियों का सहारा ले रहे हैं, जिसके कारण गांव की पगडंडियों की हालत काफी खराब हो चुकी है। जिस पगडंडी से किसान आना जाना करते हैं, उस मार्ग पर दो दो फुट के गड्ढे और नाली जैसी स्थिति निर्माण हो गई है।
तो VKB news के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।